कविता कल सपने में पुलिस आई थी का विस्तृत Hindi में विवरण। परिचय। कविता कल सपने में पुलिस आई थी Nikhil Anand द्वारा लिखी गई है। इस कविता में सपनों और वास्तविकता के बीच की महीन रेखा को दर्शाया गया है। कवि ने अपने भावनात्मक और मानसिक स्थिति को सपनों के माध्यम से बयां किया है। कविता का विस्तृत विवरण। पहला भाग, डर और सपने। कविता की शुरुआत होती है कि हाल के दिनों में कवि की सुबह डरावनी हो गई है। कवि ने सपने में अचानक पुलिस के सायरन की आवाज सुनी और देखा कि पुलिस उनके घर आई है। कवि को सपने में जमानत देकर रिहा किया गया, लेकिन उसे याद नहीं कि कितनी जमानत देकर। यह बताता है कि एक पुराना लिफाफा था जो कभी उसे नहीं मिलना चाहिए था। दूसरा भाग, पत्र और डांट। एक डाकिया सपने में आया था जो बताता है कि आजकल पत्र भी सपनों में ही आते हैं। कवि का मन हुआ कि सपने में अपने पिता को डांटे। सुबह से कवि यह सोच रहा है कि उसे मौत कब आएगी। तीसरा भाग, प्यास और समंदर। अचानक सपने में कोई व्यक्ति प्यास से मर रहा था। कवि ने उस व्यक्ति को लाल रंग के समुद्र दिखाए, लेकिन फिर भी वह व्यक्ति प्यास बुझाकर खुश था। चौथा भाग, भूख और खुशी। एक सपना भूख की शील का था, जिसमें किसी ने इत्मीनान से khichdi पकाई थी। khichdi आधी खाकर ही कवि को नींद आ गई। कवि को भूख से पहले कभी इतना खुश नहीं देखा। पांचवा भाग, नींद और सपने। कवि कहता है कि उसे रात भर नींद नहीं आती, लेकिन सपने बहुत आते हैं। सपनों में रोज पुलिस, पिता और प्यास आती है, जिसका रंग लाल होता है। छठा भाग, जीवित होने का प्रमाण। वह ऑफिस जहां उसके पिता हर साल यह साबित करने जाते हैं कि वे जिंदा हैं। सातवां भाग, तलाशी और उड़ान। सुना था कि एक आम आदमी किसी अधिकारी से लड़ गया था, तब से हर किसी की तलाशी ली जाती है। कवि कहता है कि यहाँ कवियों की भी तलाशी ली जाती है। इसी बात पर कवि का मन करता है कि अगर गुलामी नहीं छूटती तो क्यों न मुंह ही छोड़ दिया जाए और जेब में इतने पैसे रखकर उड़कर भाग जाए कि लौटना मुमकिन न हो सके। सारांश। कविता में कवि ने अपने डर, चिंता, भूख, प्यास और स्वतंत्रता की लालसा को बखूबी उकेरा है। सपनों में कवि की भावनाएं और चिंताएं उभरकर सामने आती हैं। सपनों और वास्तविकता के बीच की स्थिति और उस पर कवि की प्रतिक्रियाएं कविता को गहराई देती हैं। कविता एक साधारण लेकिन प्रभावी भाषा में लिखी गई है, जो इसे कक्षा आठ के छात्रों के लिए उपयुक्त बनाती है।
यह कविता हमें सपनों के माध्यम से जीवन के विभिन्न पहलुओं को समझने और अनुभव करने का मौका देती है।